तो इसाहлы आप सोगत है और यसे फारुफं नें फारुमला में दोस्तों मस्रूम का जो अब्यव होता मरेन जो घटक बो हम इनिटी तो मैं बात करूँगा जो मस्रूम की खेती में जाहIN ओश्टर हो, चाहे मिल teen हो सू कि अगर आपकी हमिनिति शीह रहतीं तो अंधकर उपका मसरूम एकदब मस्त निगलेगा और मसरूम में प्रोडेक्शन जो चलता प्रोडेक्शन आपका अच्छा चलता रहेगा और मस्रूम में quality होगी और इसी पर मैं बात करूंगा जो हमिनिटी आपको कितनी रखनी चाहिए और जो बटल मस्रूम की खेती जो लोग करते हैं यानि जो छफपर में तो उनके लिए बीडियो बहुत ही महत्कूड है क्योंकि हम लोगों को इसमें जो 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 पड़ी में मस्रूम की खेती करते हैं तो उसमें प्रोबलम होती है प्रोबलम यह होती है कि हमको चुप गंटा तक बरावन नहीं रहती है तो उसी पर मैं बात करूंगा बहुत निचुरल तरीका है जो हमिनिटी मेंटेन करने का तो मैं आपको बताऊंगा कि जो जोपड़ी वाले जो किस अब आपको अंदर दिखाऊंगा तो देखें दोस्तों मैं आभी आपको दिखाऊंगा कि हम कैसे मेंटेन रखते हैं इतने आपमार आपम्हींडिटी कितनी है तंपरेचर कि इतना अब मैं आपको दिखारा हूं अपना मीटर से जए वह हमारे में लगा है दोस्तों इसमें तो सोला पांट साथ टिझेंगरेट ना है और ये इसमें पाचमिसमीडिटी इसमें 309 अगसुखेया 40 तो दोस्तों अभी अभी मैं आपको दिखाऊंगा मैं इसको मेंटेन करते कैसे करता हूं इसको मैं 85-90 कैसे रखता हूं पहले पहले मैं आपको यह बता दो कि हमिनिटी मैंट्रेन करने के लिए पहले आप अपनी रेक का रेक नमी आप प्रापर रखिये पूरी रखिये और जास्या रेक हो तो इसमें नमी पूरी प्रयापत भनाए रखें renew क şek करने के लिए देखिए उपर हम इस पर मारते हैं हलका हलका उपर मारते हैं और देखिए किस टाइब से इस पर मार दिया जा रहा और इसके बाद में हम पूरे मतलब पूरे रूम पर दिवाल हैं दिवालों पर मारते हैं उपर भी मार देते हैं हलका और दिवालों पर अच्छ तो वो चीज हमारी बहुत ही अच्छी होती है, humidity बहुत ही जल्दी अती, complete होती है, तो इसलिए इस टाइप से पहले आप पानी spray करें, देखें दोस्तों humidity maintain करने के लिए हमको चारों तरफ पानी डालना होता है, देखें यह बाल्टी से किनारे किनारे पानी डाला जा रहा है, के देखिए किनारे भी ढलते हम गैलरी में भी ढलते हैं जिससे हमारी humidity maintain हो सके और पानी उतना डालें जो चार-फांच गंटे में सोख लें और यह पानी जब पढ़ेगा तो नमी बड़े टंपरेचर होगा तो इसलिए पानी ज्यादा तर साम पानी डाल देते हैं इस तरीके से से बर देता हैं जो 4—5 गंटे में सूख जाया और सूकने की बज़ा से हमेडिटी भी हमारी में बहुत ही अच्छे से complete होती है और उसे बाद में temperature जो morning में थोड़ा ज्यादा होने लगता तो इसलिए पानी सुगे डालना अच्छा होता है और उसे बाद में evening में अगर हम डालें पानी तो इसमें temperature कम हो जाता है और मैं आपको एक दो तरीके हैं जो मैं आपको बताऊंगा कि हम उस तरीके से भी किस टाइप से हम maintain कर सकते हैं तो दोस्तों इसे हम बालती से पूरे में पानी डाल देते हैं यह देखिए इस तरीके से और मैं अभी आपको दिखाने के लिए कि हम humidity कैसे maintain करते हैं तब ही मैं इतने टाम पानी इसमें डाल रहा हैं और ठीम्पराश द्किन भालोफ िवलक्त 2007 web Lion amendment यह शुमाल में रहती है टो इतना डाउब नहीं होता है अगर 12-13 भी आ जाता तो इतनी प्रोब्लम नहीं होती है लेकिन मडिकी कमsın तो तो दोस्तों इसलिए अगर हमारी हमिडिटी अच्छी है तो पिन हैड आपको दिख रहा हुगा यह मतलब गुरोथ जल्दी करते हैं बहुत ही अच्छा गुरोथ में होता रहता है अगर इसकी प्रोब्लम होती है तो गुरोथ हमारा स्लो हो जाता है यह देखिए यह हमारा टंपरेचर पहले नहीं इसमें उपर वाली रेक में में नहीं रहता था और कुछ प्रोब्लम भी आ गई ती जिसका मैंने वीडियो दिया था तो इतने टा हमारे यह उपर भ वालव लगा हुआ इसलिए लाइट ़्यादा आ रही है किए इस टाइप से मैं चीज हमारे हमीडिटी होती है अब देखिए 65 अमारी हमीडिटी थी और इतना जमीन पर पानी डालने से आपको मैं अभी दिखा रहा हूं लाइट लग रही है जादा देखना 77 अमारी बढ़ तो मैंने इसके यही इसी के लिए क्योंकि उनको कुछ हिंट मिल सके और उससे इसी का जो मतलब थोड़ा फाइदा वह भी उठा सके और यह चीज है आप जमीन में पानी अच्छे से डालें और जो रेक हैं यह आपकी बैग हैं तो उसमें नमी आप बराबर रखें और अगर म अच्छा रहेगा जिससे आपका टंप्रेचर भी जादा नहीं डाउन रहेगा और तो क्या नीचे जो पानी भराए वह सूख जाएगा सूख के उसमें भाफ भाफ के रूप में उपर जाएगा तो उपर रूम पर रहेगा तो क्योंकि मैं सुब्य देखता हूं जो अमारे सब्सक्राइब तो इस चीज से क्योंकि इसमें जो होगी तो हमारा मस्रूम बहुत अच्छा ग्रोथ करेगा और प्रोडक्षन भी अच्छा चलता रहेगा तो यहीं चीज है इमिनिटी की प्रोब्लम हम लोगों को होती है तो इसी तरीके से हम मैंटन करते हैं चारों तरफ से पाणी इसमें डालते हैं तो इसमें बहुत अब क्याम है मेधीजेकर शाया अनुफते बहुत निकलता रहेगा देखिए इस टाइब से इसमें पानी भरा गया है और पुछ चमीन ऐसी पे डालना है जो चिकनी मिट्टी होती है उस पे नहीं डालना है अगर उसमें डालोगे तो पानी थोडा ठहरा रहेगा ठहरने से कीडे-मकोडे उसमें आ सकते हैं तो अगर जहां पर चिकनी मिट्टे उसमें बालू डाल सकते हैं बालू डाल कर और उसमें पानी डालने क्योंकि बालू है ना बालू सोकती है पानी बालू पानी सोकता है तो इसलिए बालू डालने बालू डालने तो बहुत वेटर रहता है यह चीज मैंने इस टाइब से इसमें पानी भरा है और तीन-चार गंटे में आराम से सूख जाता है और सूखने से हमिडिटी जो बहुत ही अच्छी मेंटन होती 99 तक चली जाती है और यह चीज दिक्कत होती है जब हमारे यह जमीन सूखी रहती है जमीन गेली रहनी चाहिए है कित्व करते है यह देखना देखना हुष्टों इसमें 78-78 हो गई तो ऐसे हनी इसमें बढ़ती रहती है जब पानी दालेंगे हैं चारो तरफ तो ईमडिटी बढ़ेगी और हमारी रहती है क्योंकि हमको 85-90 रखना चाहिए जो हमारा प्रोडक्शन चलता है तो हमेडिटी हमको 85-90 बहुती अच्छा रिजल्ट देती है तो इतना रखें और प्रोडक्शन पे बहुती अच्छा प्रोडक्शन आपका चलता रहेगा और मस्रूम खुलने की जो बजा है जो किसी के मस्रूम लाल पड़ जाते हैं और यह छोटे ही होने पे उसमें कुछ ऐसी प्रोडम आती है जो पपरी बन जाती है पपरी ऐसी कुछ तो वो थोड़ा टंपरेटर डावन की बजा से होता है और उसमें अगर हमिडिटी कम है तो प्रोडम आपको देखने को मिलती है और दोस्तों जिन लोगों के पिनएड ग्रोथ नहीं हो रहे है कई भायों का सवाल था कि हमारे पिनएड बहुत स्लो ग्रोथ कर रहे हैं तो उसमें आपका हवा का हवा का संचार आपको बहुत ही अच्छा करना है और पानी आपको और साम को और जिससे क्योंकि इसमें आक्सीजन प्रयाप्त रहेगी तो हमारे जो पिन हैड हैं अच्छे से गुरोथ करेंगे और टंप्रेचर की बात है तो टंप्रेचर इसमें जो है ना वो अमको 15-18 तक अच्छा रहता है अगर 20 तक जाता तो इतनी प्रॉब्लम नहीं होत हैं और हुमिडिटी है 80-85 रखें अभी इतने टाम मैं आपको दिखाता हूं हुमिडिटी देखना एक्यासी एक्यासी इमिडिटी आ चुकी है तो यहीं चीज हैं इन चीजों पर अगर हम ध्यान देते हैं तो इसमें बहुत ही अच्छा हमारा रिजल्ट रहता है और दोस् पानी इस्प्रे दिया जारा देखिए इस टाइब से हलका हलका जैसे पानी आपको मैंने इसके पहले वाले वीडियो में बताया था कि जो केसिंग मिट्टी है उसका हम पानी कैसे चेक करते हैं तो उसी टाइब से आपको पानी चेक करना है चेक करने के बाद में अगर पान करते हैं जो मैं जो आप लोगों को मैंने आपको दिखाया कि हम जो तरीका आजमार है वही तरीका मैंने आपको दिखाया है और यह देखना अभी हमारी कितनी हो गई है देखना यह 85 हो गई है ना हमारी कितने 35 मिनट में पच्चासी आ गई है और हमारी 75 इमिडिटी थी और टाइम हमारा सब्सक्राइब करते हैं तो यहीं चीज होती है अगर हमारी इमिडिटी सही है तो अच्छा चलता रहता है तो दोस्तों जाद आपका टाइम बेस्ट ना करके वीडियो करते हैं और यह चैनल पर पहली बार जो लोग हैं तो चैनल को जरू सब्सक्राइब करें क्योंकि जो हमारे में प्रोबलम होती है या जो हमारे में अच्छा होता है तो हम इस चैनल के मध्यम से अफलोड करता रहत है मिलते हैं नेस्ट वीडियो में जब तक के लिए जय जवान जय किसान अ झाल झाल झाल